अपनी श्रद्धा व्यक्त करने के लिए आप क्या करते हैं? आप में से ज्यादातर लोगों का जवाब होगा कि पूजा करके यादान दे कर अगर हम आपसे कहें कि मद्यप्रदेश के ओर्चा में लोग मंदिर में पूजा करने से पहले सलामी देते हैं तो शायद आपको यकीन नहो जहां सी के पास में मद्यप्रदेश का एक छोटा सा गाउ है और च्छा बुन्देलखन के इतिहास को अपने में समीटे यह गाउ मद्यप्रदेश टूरिज्म का प्रमुख हिस्सा है यहां राम राजा मंदिर स्थित हैं मंदिर के बारे में बहुत सी कहानिया मशूर हैं यहां पर श्री राम को राजा की तरह कूजा जाता है माईयता है कि राम यहां के राजा है यहां पर जब दर्शन के लिए पढ़ खुलते हैं तो सबसे पहले पुलिस की सलामी दी जाती है इसके बाद ही भक्त यहां दर्शन करते हैं आज भी यहां एक मायता प्रचलित है कि राम को और चाह इतना पसंद है कि वे हवयोध्या में रात रुखते हैं और सुबह और चाह आ जाते हैं मंदिर में रामराजा के अलावा सीटा लक्षमन और हनुमान की मूर्तिया भी स्थापित हैं अगर आप भी इस अनोखे मंदिर को देखना चाहते हैं तो ट्रिप प्लान कर सकते हैं कैसे जाएं आपको अपने शहर से जहासी रेलवे स्टेशन तक की ट्रेन लेनी होगी और या हेरपोर्ट उत्तरने के बाद आप बस टैक्सी से और चाह पहुंच सकते हैं कब जाएं आप किसी भी समय इस मंदिर के दर्शन कर सकते हैं आसपास क्या है खास इस मंदिर के अलावा आसपास कई मंदिर पार्क और एतिहासिक इमारते हैं